Click on subscribe and then click on the bell button for more updates.
पिछले तीन महीने से आपके खाते में गैस सब्सिडी नहीं आने का ये है कारण। सरकार ने लिया है बड़ा फैसला। क्या आप जानते हैं कि पिछले तीन महीने से आपके अकाउंट में गैस सब्सिडी का पैसा नहीं आ रहा है? आपको बता दें कि मई दो हज़ार बीस से ही घरेलू एलपीजी गैस पर मिलने वाली सब्सिडी आपके बैंक खाते में नहीं आ रही है। दरअसल सरकार ने मई महीने से ही आपको मिलने वाली गैस सब्सिडी खत्म कर दी है, लेकिन इस सब्सिडी को खत्म करने का फैसला क्यों लिया गया है, आइए आपको बताते हैं कि क्यों सरकार ने लिया इतना बड़ा फैसला। रसोई गैस सिलेंडर पर मिलने वाले सब्सिडी में पिछले एक साल से लगातार कटौती की जा रही है। सब्सिडी वाला सिलेंडर सौ रुपए महंगा हो गया है। इसके साथ ही इस पर मिलने वाली सब्सिडी शून्य हो गई है। देश की राजधानी दिल्ली में पिछले साल जुलाई में चौदह पॉइंट दो किलोग्राम वाले रसोई गैस सिलेंडर का बाजार मूल्य छह सौ सैंतीस रुपए था, जो अब घटकर पाँच सौ चौरानवे रुपए हो गया है। देश में पिछले एक साल में घरेलू रसोई सिलेंडर की कीमत में सौ रुपए तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। केंद्र सरकार एक वर्ष में प्रत्येक घर के लिए चौदह पॉइंट दो किलोग्राम के बारह सिलेंडर सब्सिडी देती है। अगर इससे अधिक सिलेंडर चाहिए तो बाजार मूल्य पर खरीदारी करनी होती है। गैस सिलेंडर का बाजार मूल्य या बिना सब्सिडी वाले सिलेंडर की कीमत काफी कम हो गई है। इस बीच सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफा हुआ है। ऐसे में दोनों सिलेंडरों के बीच कीमत का अंतर लगभग खत्म हो गया है। यही वजह है कि सरकार ने अब घरेलू गैस सिलेंडर पर सब्सिडी देना बंद कर दिया है। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को पता चल सके कि उनके अकाउंट में तीन महीने की सब्सिडी क्यों नहीं आई। pns news की report.
Click on subscribe and then click on the bell button for more updates.